हलो अबरीवन वालकम बैक तो मैं चैनल गाई साथ में जो इसके दो स्कीन टोनर का रिव्यू लेकर के आई हूँ और रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं जो है आपको टोनर के बारे में कुछ इंफोमेशन देना चाहती हूँ कि टोनर का यूज हमें क्यों करना है किस वक्त करना है और टोनर के बैनिफिट्स क्या है सबसे पहले मैं आपको बता दू कि टोनर का अगर हम रगिलर यूज करते हैं तो टोनर जो है हमारी स्कीन के पिएच लेवल को बैलेंस में रखता है कई बार क्या होता है ज्यादा लंबे समय तक हम कॉस्मेटिक का इस्तमाल करते हैं जिससे हमारी जो स्कीन है हमारी स्कीन में डलनेस आ जाती है हमारी स्कीन जो है रिफ्रेस होती है है डलनेस को दूर करती है इन गर हमें open pores की problem होती है तो वो उसे minimize करती है और जिनकी बहुत ज्यादा oily स्कीन है और उनके oil को ängt्रोल में रखती है Now,labhi मैं जो toner का use करती हूँ, अपने लिए जो मेरा खुद का personal experience है toner से related So, मैं always JoVis का toner use करती हूँ Now, मैं JoVis के toner के लिए use करती हम Rose Now, मेरी skin बहुत जियादा dry है, so यह JoVis का Rose toner है Spiically dry skin के लिए है यह toner So, पहले मैं इस toner के packaging के बारे मैं आपको बता दू सो इस तरहां की बढ़िया सी packaging में आती है ये कहीं से leak नहीं होती सो ये travel friendly है आप इसे कहीं भी easily ले आ जा सकते हो इस product का जो plus point है वो ये है कि ये एक spray bottle में आता है जिसे क्या है जो toner है उसे spray करने में आसानी रहती है यहाँ पर जो है अंदर एक बड़िया सा pump दिया हुआ है जिसकी मदद से toner को spray कर सकते हैं हम easily इस product की अगर fragrance की बात की जाए तो इस product की जो fragrance से बहुत ही strong है rose की एक strong fragrance आती है कई लोगों को strong fragrance पसंद नहीं आते मुझे भी नहीं है बट इसका result मुझे बहुत अच्छा लगा इस product के अंदर से rose की बहुत ही strong fragrance आती है जो जिन्हे strong fragrance पसंद नहीं है तो उन्हें थोड़ी दिकत हो सकती है यह जो है हमारी skin को refresh and clean करता है यह जो product है यह 100 ml का है इसमें 200 ml का भी आता है बड़ा वाला यह 100 ml का product है इसकी जो MRP है 170 रुपीज है इसकी जो shelf life है वो हमें 3 साल की मिल जाती है अगर इसके ingredients के बारे में बात की जाए इसके अंदर है rose, petal extracts, orange peel extracts, peach extracts, lemongrass etc काफी सारे natural ingredients है इस toner के अंदर इस toner का benefit क्या है इस toner developed for normal to dry skin इस toner को normal and dry skin दोनों ही use कर सकते है और यह जो है हमारे skin से dirt को remove करता है और जो है more even look and soft look provide करता है और प्रसनली यह जो toner है dry skin का rose toner जो इसका मुझे बहुत अच्छा लगा और आप देख सकते हो almost मेरा यह खतम होने वाला है और मैं इसे फिर से repurchase भी करने वाली हूँ अभी हम बात करेंगे जो इसके cucumber toner की यह जो toner है वैसे तो इस दोनों की packaging बिल्कुल सेम है वो rose toner था यह cucumber toner है और इसकी जो quantity है 200 ml है और 200 ml है तो इसकी जो MRP है 220 रुपीज है और इसकी भी self life जो है हमें 3 साल की मिल जाती है तो अभी हम बात करेंगे कि इस cucumber toner के benefits क्या है तो यह जो है यह specially oily skin के लिए है यह जो toner है यह help करता है oil को excess, extra जो oil है उसे control में रखता है dirt को remove करता है open pores को tightens करता है जो हमारी skin का pH level है उसे balance करता है मेरी skin तो oily नहीं है और मैंने इस product को use भी नहीं किया है मेरे घर पे कुछ family members ऐसे हैं जिनकी skin oily है और उन्होंने से use किया है सो इसका भी बहुत अच्छा result है इस cucumber toner की fragrance की बात की जाये तो इसकी fragrance बिलकुल cucumber की तरह है cucumber की fragrance इस toner में से आती है यह दोनों ही product जो है jovis के हैं मुझे jovis के product बहुत अच्छे लगते हैं मैंने jovis के बहुत सारे product यूज किया है just like jovis का cleansing milk है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है jovis coffee scrub etc बहुत सारे जो product है मैंने use किया है now यह जो bottle है यह transparent bottle में आता है इसकी packaging तो हमें पता चलता है कि इसके अंदर का product जो है कितना use हुआ है and खतम कब होने वाला है and इस product की best बात मुझे यह लगती है इस bottle की कि इसे हम फिर से इस bottle को use कर सकते हैं यह बहुत ही cute सी packaging में आता है now यह अगर खतम भी हो जाता है तो हम इसके अंदर अलग से toner घर पर जो toner बनाते हैं उसे भी store करके रख सकते हैं and यह दोनो toner बहुत ही best है dry and oily skin के लिए अभी हम बात करेंगे कि toner को किस वक्त use करना है उसका इस्तेमाल कब करना है so toner जो है अगर after bath आप use कर सकते हो रात को सोने से पहले जब आप अपना skin care करते हो उस वक्त इसका इस्तेमाल कर सकते हो या फिर make-up apply करने से पहले भी toner का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसे क्या है मिकप का लुक बहुत ही अच्छा है और फ्रेस लुक आता है हमारा अगर समर में जो है हमारी स्कीन में डलनेस एंड थकान भरी जो है हमारी फेस लगती है अपने face पर spray की मदद से spray कर सकते हो face and neck पर या फिर cotton ball या फिर cotton pad की मदद से all over face and neck पर जो है massage नहीं करना है only dab dab करना है ऐसे और जब यह dry हो जाएगा खुद से सूख जाएगा यह dry हो जाएगा अपने आप जो है अपने skin पर जो है अपसोफ हो जाएगा यह toner जो है आप अपना कोई भी अच्छा सा moisturizer apply कर लीजिए और मैं आपको suggest करूँगी कि आपकी skin अगर बहुत ज्यादा oily है या फिर combination भी है तो आप इस cucumber toner का use करें आपकी skin बहुत ज्यादा dry and normal है तो आप इस rose toner का use कर सकते हो यह दोनों product जो है आपको online website पर मिल जाएगे या फिर आपको किसी भी local market में जो मिल जाएगा किसी भी shop पर अगर आप online purchase करते हो तो कुछ न कुछ discount जरूर मिल जाएगा इस toner पर टोनर यूज करने के लिए किसी भी age की जो है जरूरत नहीं होती है आप किसी भी age के हो फर्क नहीं पड़ता है आपको अपने skincare routine पर जो है टोनर का इस्तमाल करना चाहिए अगर आप school girls हो teenagers हो कोई भी age क तो आपको अपने skincare routine में जो है toner का use जरूर से करना चाहिए अगर आपको इन दोनों product के related कोई भी question हो तो आप मुझे नीचे comment box में जरूर से पूछ सकते हो और अगर आपको मेरा ये video useful लगा तो please like this video and subscribe to my channel thank you bye take care